हेलो एवरीवन, मैं Minakshi Bajaj एक बार फिर आप सबका वेलकम करती हूं अपने चैनल पर। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, सारे वीडियो लेक्चर को सुनते हैं। और एक ज़रूरी बात, मेरे चैनल पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स के कंप्लीट सिलेबस अवेलेबल हैं, तो अगर अभी तक भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए। आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ एक नया टॉपिक जो कि है human resource planning. Human resource management का प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे मीनिंग, Definition, ObjectivesOfHumanResourcePlanning और ImportanceOfHumanResourcePlanning। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को सीखना with lots and lots of positive energy. कोई भी कंपनी तब तक सक्सेसफुल नहीं हो सकती अगर उसके पास सही लोग ना हो। तो ये बहुत जरूरी हो जाता है हर एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि वो सही लोगों को चुने और काम पर रखे। जैसे कि हमने फंक्शंस ऑफ एचआर में पढ़ा था कि प्रोक्योरमेंट सबसे पहला फंक्शन होता है, तो यही फंक्शन जो है बन जाता है प्लानिंग। तो HumanResourceManagement स्टार्ट होती है मैन पावर प्लानिंग के साथ। इसमें ये सोचा जाता है कि हमें कितने लोग काम पर चाहिए, उन लोगों में क्या-क्या काबिलियत होनी चाहिए। तो इसके अंदर फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स को देखा जाता है और परखा जाता है। पर इतना ही नहीं, जब HumanResourcePlanning की जाती है तो उसमें ये भी प्लान बनाए जाते हैं कि जो लोग ऑलरेडी हमारे पास काम कर रहे हैं उनके स्किल्स को बढ़ाने के लिए क्या किया जाए और उनमें जो क्षमताएं हैं उनका पूरा पूरा फायदा कंपनी को मिले। HumanResourcePlanning में पांच मेन बातों का खास ध्यान रखा जाता है। सबसे पहला तो ये है राइट नंबर, कहने का मतलब क्वांटिटी, कितने लोग हमें चाहिए उतने ही काम पर हों, ना तो ज्यादा ना तो कम। राइट काइंड, इसका मतलब है राइट क्वालिटी, जिस स्किल्स के लोग, जिस काबिलियत के लोग आपको काम पर चाहिए बिल्कुल वैसे लोगों को ही काम पर रखिए। राइट प्लेस, हर एक इंसान में कुछ खूबियां होती हैं तो उसकी खूबियों को पहचानते हुए उसे उसी पोस्ट पर रखें जो वो बेहतरीन तरीके से मैनेज कर पाए। राइट टाइम, सही समय पर लोगों को काम पे रखा जाए। समय से पहले रखा तो फालतू की तनख्वाह देनी पड़ेगी, अगर जब जरूरत हुई तब लोग ना हुए तो काम बिगड़ जाएगा। तो समय की बहुत ImportanceOfHumanResourcePlanning है।
अब जब लोगों को काम पे रखा जाएगा तो लॉन्ग रेंज बेनिफिट के बारे में सोचा जाएगा और लॉन्ग रेंज प्लान्स में यही सोचा जाएगा कि ऐसे लोग काम पर रखे जाएं कि कंपनी को भी उसका फायदा हो और लोगों की भी तरक्की हो, दोनों पार्टीज खुश हों एग्जिस्टिंग जॉब के साथ। तो my dear learners, अगर आप भी मेरे से पढ़कर खुश होते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, लेक्चर को भी पूरा सुनिएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा। अब बारी आ गई डेफिनेशन की। डेफिनेशन लर्न करना स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही जरूरी है। लियोन सी मैगिंसन ने HumanResourcePlanning को समझाते हुए एक बहुत ही बढ़िया डेफिनेशन दी। उन्होंने बोला कि HumanResourcePlanning एक इंटीग्रेटेड अप्रोच है। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है एक ऐसी अप्रोच जो कोऑर्डिनेशन बिठाए, तालमेल बिठाए। जब भी पर्सनल फंक्शन किए जाएं तो हर एक फंक्शन एक दूसरे के साथ मेल खाता हो, एक ही लय में सारे फंक्शंस चलते जाएं। सबसे पहला काम तो ये है कि सफिशिएंट सप्लाई हो लोगों की। जिस समय लोगों की जरूरत है उस समय एम्प्लॉइज को काम पर रख लिया जाए। एडिक्वेटली डेवलप्ड हो, समय समय पर उनको ट्रेनिंग दी जाए काम को अच्छे तरीके से करने की। मोटिवेट किया जाए। मोटिवेशन के ऊपर डिटेल में वीडियो लेक्चर मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से सुन सकते हैं। तो जब एक बार लोगों को काम पे रख लिया गया, उनकी मोटिवेशन के ऊपर भी काम किया गया, तो उसके बाद अब बारी आ जाती है कि उन्हें ड्यूटीज असाइन की जाएं। हर एक एम्प्लॉय को ये भी बताया जाता है कि उसने क्या काम करने हैं, क्या उसके टास्क हैं। अगर वो एम्प्लॉय अपने काम अच्छे से करता है तो ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाएगा और साथ ही साथ एम्प्लॉय जो चाहता है, जो उसकी इंडिविजुअल नीड्स हैं अपने करियर को लेकर, वो उन नीड्स को भी पूरा कर पाएगा। तो इस डेफिनेशन के अंदर लियोन सी मैगिंसन ने ये समझाया कि इन सब कामों के बीच में तालमेल बिठाना ही HumanResourcePlanning का काम है। हर एक डेफिनेशन जो अलग-अलग ऑथर ने दी, पर सबके पीछे मंशा एक ही थी। सबने यही बोला कि HumanResourcePlanning एक फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच है जिसमें आने वाले समय को स्टडी किया जाता है। ये एक ऑनगोइंग कंटिन्यूअस प्रोसेस है। जब तक कंपनी चलेगी तब तक लोगों की जरूरत होगी और तब भी हमेशा के लिए फ्रीक्वेंट चेंजेस आते ही रहेंगे। इसके बाद ये भी बोला गया कि HumanResourcePlanning एक बड़ा ही इंटेग्रल यानी इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसकी मदद से कंपनी तरक्की कर सकती है।
HumanResourcePlanning के अंदर जो लोग काम पर हैं उन्हें बेस्ट यूटिलाइज किया जाता है। फ्यूचर को प्रिडिक्ट किया जाता है कि कितने लोगों की जरूरत होगी। क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों एस्पेक्ट्स को स्टडी करते हुए ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर इस चीज का खास ध्यान रखता है कि वो ऐसी अप्रोच बनाए जिससे जॉब्स तो फिल हो ही जाएं, साथ ही साथ कंपनी अपना मनचाहा गोल भी अचीव कर पाए। अब हम डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्टिव्स। HumanResourcePlanning करने के पीछे कंपनी की कई सारी इच्छाएं होती हैं। इसे मैंने तीन हिस्सों में बांटा है ताकि आपको लर्न करने में आसानी हो। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव तो होता है ऑप्टिमम यूज। जितने लोगों को काम पे रखा है उनकी काबिलियत का कंपनी ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाना चाहती है। फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स को प्रिडिक्ट करती है कि अब तो लोग सही हैं, आने वाले समय में कितने लोगों की जरूरत होगी, कैसे लोगों की जरूरत होगी। इसे अच्छे से कंट्रोल किया जाता है ताकि समय अनुसार सही लोग कंपनी में अवेलेबल हो। पार्ट बी में मैंने ये बोला कि फोरकास्ट करनी पड़ती है रिक्वायरमेंट। ये अनुमान लगाए जाते हैं कि आने वाले समय में क्या ट्रेंड होगा, लोगों की कितनी जरूरत होगी, मेरी कंपनी के अंदर सरप्लस हो जाएंगे लोग क्योंकि टेक्नोलॉजी बदल रही है, ट्रेंड्स बदल रहे हैं, तो हो सकता है लोग ज्यादा हो जाए, काम से निकालना पड़े लोगों को, या कंपनी में कुछ ऐसा पॉजिटिव चेंज आए, कंपनी की तरक्की हो जाए और शॉर्टेज हो जाए, नए लोगों को काम पे रखना पड़ जाए। तो ये भी डिसाइड करना पड़ेगा कि किस लेवल पे रिक्रूटमेंट करनी पड़ेगी, लोगों को ट्रेनिंग कैसे देंगे हम। उसके बाद आ जाता है पार्ट सी। इसमें मैंने बात की है कॉस्ट की। अगर हम चाहते हैं कि काबिल लोग हमारी कंपनी के साथ जुड़ें तो हमें उनके तनख्वाह का भी खास ध्यान रखना पड़ेगा, और जो कंपनी तनख्वाह देगी उसके लिए तो वो कॉस्ट है, तो कंपनी कोशिश करेगी इस कॉस्ट को अच्छे से एस्टिमेट और मैनेज करने की। कभी-कभी ये भी देखा जाएगा कि एम्प्लॉयज को हमने क्या-क्या फायदे देने हैं, हर एक फायदे की क्या लागत पड़ेगी, प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाई जाएगी, और जैसे-जैसे टेक्नोलॉजी बदलेगी उसका असर मेरी कंपनी के ऊपर क्या आएगा, तो कैसे डाइवर्सिफाई करना है, कैसे एक्सपैंड करना है, इन चीजों का काफी असर कंपनी की प्लानिंग के ऊपर पड़ सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे नीड यानी जरूरत क्या है HumanResourcePlanning करने की, और अगर कंपनी अच्छे से HumanResourcePlanning करेगी तो उसका फायदा कंपनी को क्या होगा।
तो सबसे पहले तो मैं आपको ये समझाना चाहूंगी कि हर एक कंपनी के कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जिसे कंपनी पूरा करना चाहती है अच्छे और काबिल लोगों की मदद से। तो कंपनी कैसे लोगों को चुनेगी? जिन्हें नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो और जिनका एप्टीट्यूड हो, फ्यूचर को लेकर वो एक सही राय बना सकते हो। इन्हीं लोगों को सिलेक्ट करेगी और ट्रेनिंग, ट्रेनिंग भी देगी। तो सबसे पहला काम जरूरत ये है कि गैप को फिल करना। कंपनी में गैप होता है किस चीज का? क्वांटिटी का और टैलेंट का। जितने लोग चाहिए अगर तो नहीं है तो गैप है, जितने लोग चाहिए अगर उससे ज्यादा है तो भी गैप है। तो इस गैप को खत्म करना। टैलेंट, जैसे लोगों की जरूरत है वैसे लोगों को काम पर लेकर आना या टैलेंट को बढ़ाने के लिए ट्रेनिंग देना। जिन लोगों को काम पर रखा है उन्हें ट्रेनिंग दीजिए ताकि वो मुश्किल कामों को सीख जाएं और बढ़िया तरीके से लॉयल होकर करते जाएं। और रिप्लेसमेंट्स भी कंपनी को करनी पड़ती हैं। अब क्यों करना पड़ेगा भाई रिप्लेस? क्योंकि कोई रिटायर हो गया, किसी ने रिजाइन कर दिया या किसी की डेथ हो गई। उस केस में कंपनी को उस पर्सन की रिप्लेसमेंट ढूंढनी ही पड़ती है। उसके बाद आ जाता है सेकंड पॉइंट जो कि है इफेक्टिव यूटिलाइजेशन का पॉइंट। कंपनी ने लोगों को काम पर रखा, अब उन लोगों से काम भी बढ़िया तरीके से एग्जीक्यूट करवाना चाहती है। कंपनी डाइवर्सिफाई करेगी तो और काबिलियत की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ बात आ जाएगी एंटीसिपेटिंग कॉस्ट, यानी एस्टिमेट करना कि कितना खर्चा लगेगा लोगों को काम पे रख के पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को फुलफिल करवाने का। टेक्नोलॉजी बदलेगी, नए नए चैलेंज आएंगे। जो ऑलरेडी एम्प्लॉयज हैं उन्हें फिर से ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। अगर नए लोगों को काम पे रखोगे तो उन्हें भी ट्रेनिंग देनी पड़ेगी। तो टेक्नोलॉजी के कारण खर्चा बढ़ता जाएगा। तो बहुत जरूरत है एक बढ़िया प्लान बनाने की ताकि नए लोग और जो पुराने लोग हैं सबको इफेक्टिवली यूटिलाइज करते हुए गोल को अचीव किया जा सके। इसके बाद बात आ जाती है फिजिकल फैसिलिटीज की। अगर आप लोगों को काम पे रखेंगे तो आपको उन्हें कई सारी फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जैसे कि कभी-कभी आप उनको ट्रांसफर करोगे तो फिजिकल मोबिलिटी देनी पड़ेगी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी तो करवाएगी सरकार आपसे, तो उसी कारण से कई सारी फैसिलिटीज देनी पड़ेगी, लोगों की मोबिलिटी बढ़ेगी। तो यहाँ पर हमें ये समझ आता है कि सक्सेशन प्लानिंग भी करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप एक काबिल इंसान रिटायर हो रहा है और उसकी जगह आप किसी को तैयार नहीं कर रहे तो कंपनी को काफी नुकसान हो सकता है।
जैसे जैसे समय बदल रहा है और भी बहुत सारे चैलेंजेस आगे आते जा रहे हैं HumanResourcePlanning के रास्ते में। एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन बदल गई है। मैन पावर एक जगह पर रहकर खुश नहीं, जहाँ अपॉर्चुनिटी अच्छी मिलती है लोग चले जाते हैं। तो अच्छा प्लान किया जाए ताकि लोग हमारे साथ जुड़े रहें। टेक्नोलॉजी बदल रही है, डेमोग्राफिक्स बदल रहे हैं। ये मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि कॉम्पोजिशन ऑफ वर्कफोर्स बदल गई है। शॉर्टेज ऑफ स्किल्स है, लोगों के बीच में स्किल्स की कमी होती जा रही है क्योंकि रिक्वायरमेंट्स बहुत ही कॉम्प्लेक्स होती जा रही हैं। रूल्स बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कि मैं अपने ही चैनल पर आपको फैक्ट्रीज एक्ट के रूल्स बता रही हूँ, तो वो सारे रूल्स को भी फॉलो करना पड़ता है। तो प्लानिंग जब की जाती है तो इस चीज़ का खास ध्यान रखा जाता है कि लेजिस्लेटिव कंट्रोल भी पूरे हो जाएं। इसके अलावा ट्रेड यूनियन या और भी कई सारी पार्टीज हैं जो कंपनी के ऊपर प्रेशर क्रिएट करती हैं। हायरिंग कॉस्ट बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे लोग मोबाइल होते जा रहे हैं, यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने को तैयार होते जा रहे हैं, तो कंपनी को इस बात का एहसास है कि लोगों को अगर अच्छे से ना रखा गया तो काबिल लोग कंपनी छोड़कर चले जाएंगे। तो इसके साथ ही हमारा आज का वीडियो लेक्चर कंप्लीट हुआ, पर आप कहीं नहीं जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा क्योंकि आने वाले वीडियो लेक्चर में मैं आपको समझाऊंगी HumanResourcePlanning का पूरा प्रोसेस, वो भी एक केस स्टडी के साथ। तो भूलिएगा नहीं, लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं बहुत जल्द।